आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर्स की बात करेंगे। स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए हमें कई प्रकार के स्टेरॉयडल ड्रग्स का सेवन करना पड़ता है ताकि हमें ईचिंग ना हो, और साथ ही साथ रेडनेस और इन्फ्लामेशन के लिए भी हमें एंटी हिस्टामिनिक्स ड्रग का सहारा लेना पड़ता है। लॉन्ग लास्टिंग जिनके काफ़ी हानिकारक दुष्प्रभाव होते हैं, लीवर और हमारे किडनीज़ पे भी काफ़ी हानिकारक प्रभाव वो अपना छोड़ते हैं। और स्किन प्रॉब्लम्स की अगर मैं बात करूं तो आज हम बात करेंगे एक प्लांट की जिसका नाम है Acalypha_wilkesiana, euphorbiaceae का मेंबर है और कुछ लोग कॉपर लीफ भी कहते हैं। मित्रों, आप इसके ग्रीनिश, येलोइश ग्रीन और कभी-कभी ब्राउनिश रेड कलर के भी इसके लीफ हो जाते हैं और कॉपर जैसा कलर भी डेवलप हो जाता है। कॉपर लीफ भी इसको हम कहते हैं। euphorbiaceae का मेंबर है। कई प्रकार से हम लोग इसको उपयोग में ला सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे pityriasis_versicolor. इसके अंदर क्या होता है कि fungal_infection के कारण स्किन पे पैचेस बन जाते हैं और देखने में भी काफ़ी डरावनी सिचुएशन हो जाती है। इसको ठीक करने के लिए आप इसके पत्र का paste बनाकर अप्लाई कर सकते हैं, दिन में दो बार लगा सकते हैं। कई प्रकार की ईचिंग और fungal_infection, microbial_infection इसके पत्र से, और ये जो इन्फ्लोरेसेंस भी आप देख रहे हैं इसको भी आप इसके महीन paste में मिलाकर लगा सकते हैं। और मित्रों, कई बार हमारे स्किन के ऊपर जो सबेशियस ग्लैंड्स होते हैं उनमें भी और उनके कारण भी कई बार स्किन इन्फेक्शन हो जाते हैं, जिनको हम seborrheic_dermatitis कहते हैं। seborrheic_dermatitis के लिए भी इसके पत्र का paste आप अप्लाई कर सकते हैं। seborrheic_dermatitis के केस में भी ऐसा ही होता है, स्किन के ऊपर डिफरेंट कलर के पैचेस डेवलप होते हैं, किसी भी प्रकार के माइक्रोबियल ग्रोथ भी उसमें हो जाती है और मेनली सबेशियस ग्लैंड्स में ऐसा होता है। और scalp होती है वहाँ पे हो सकता है, जहाँ पे सबेशियस ग्लैंड ज़्यादा होती हैं, जैसे कि फेस है या फिर हमारा scalp है या फोरहेड है, यहाँ पे भी इस तरह की ईचीनेस होती है और साथ-साथ एक्स्ट्रा फेस पे इस तरह की रेडनेस और पैची ग्रोथ बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। और आप अपने स्किन का अगर ध्यान रखना चाहते हैं, अच्छे से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं और पर्सनैलिटी का, आ, या हमारा फेस का ग्लो अगर अच्छा रहता है तो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी काफ़ी अच्छा होता है और काफ़ी अच्छा लगता भी है, कॉन्फिडेंस लेवल हमारा बढ़ा हुआ रहता है। तो मित्रों, आप इसके पत्र का paste बनाकर लगाइए, कई प्रकार से अच्छा कार्य करते हुए आपकी पर्सनैलिटी को डेवलप करने का कार्य करता है, आपका चेहरे का ग्लो बढ़ाने का कार्य करता है। कई प्रकार की कॉस्मेटिक्स में भी इसके डिकॉक्शन का आजकल कुछ हर्बल फार्मेसीज इस्तेमाल कर रही हैं। मित्रों, आप क्या कर सकते हैं, इसके पत्र का जूस बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि इसके जूस से vomitting के माध्यम से शरीर के टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं, cough को भी निकालने वाला होता है।
और अगर पेट के अंदर कीड़े भी होते हैं वो भी इसके जूस के सेवन करने से निकल जाते हैं। अच्छा कार्य करते हुए lipolysis का कार्य करता है, ट्राइग्लाइसराइड के लेवल को ब्लड के अंदर बढ़ने नहीं देता है। दूसरा glycogenesis करता है, ग्लूकोज के लेवल को भी शरीर में कंट्रोल रखता है। ये मिनरल्स के सफिशेंट अमाउंट में बॉडी को देने का कार्य करता है और उन्हीं मिनरल्स से संचालित मेटाबॉलिज्म के रेगुलेशन में हेल्प मिलती है और जिसके चलते हुए ब्लड के अंदर ट्राइग्लाइसराइड का लेवल और ब्लड ग्लूकोज का लेवल रेगुलेट रहता है। मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने का ये कार्य करता है। इसकी जड़ का आप क्वाथ बनाकर सेवन करते हैं तो एंडोक्राइन सिस्टम को स्टिमुलेट करने का कार्य करता है, हार्मोन से जुड़े हुए डिसऑर्डर्स को ठीक करने का कार्य करता है। कई बार हार्मोन्स की कमी के कारण बॉडी की ग्रोथ रुक जाती है, हाइट नहीं बढ़ पाती है, ऐसी समस्याओं को भी ठीक करने का कार्य करता है। और जब मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाता है तो बॉडी की ग्रोथ भी अच्छी होती है, फर्टिलिटी को मेंटेन करने का कार्य करता है। इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए कि रूट का डिकॉक्शन भी अगर आप लिमिट से ज़्यादा लेते हैं तो वो अबोर्टिफेशिएंट हो सकता है। लिमिटेड अमाउंट में आप सेवन करें, दिन में एक से दो बार पाँच ग्राम रूट का पाउडर बनाकर उसका काढ़ा बनाकर आप सेवन करें, सेफ रहता है मेटाबॉलिज्म के लिए, हार्मोन्स को रेगुलेट करने के लिए। लीवर डिटॉक्सिफिकेशन में भी बहुत अच्छी इसकी उपयोगिता है। free_radical_scavenger इसकी एक्टिविटीज़ होती हैं, lipolysis, glycogenesis और skincare के लिए pityriasis_versicolor और seborrheic_dermatitis, इन दोनों में काफ़ी अच्छी इसकी पोटेंसी होती है। और अधिक जानकारी के लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभान्वित हो सकें। आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामनाओं के साथ कल फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। जाते जाते एक बात और बताना चाहूँगा मित्रों, घरों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए, लैंडस्केपिंग के लिए गमलों में आप इसको लगा सकते हैं, हेज के रूप में आप इसको लगा सकते हैं। देखने में सुंदर लगता है, आसानी से लग भी जाता है कटिंग के माध्यम से। फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ सुबह साढ़े छः बजे। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।